बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to learning with Rizwan. आज हम वर्ड प्रॉब्लम स्टार्ट कर रहे हैं और word problems linear equation की इंशाल्लाह नेक्स्ट थ्री टू फोर लेक्चर चलेंगी। तो next to three to four lecture बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और linear equation solve करना मैंने पिछली वीडियो में डिटेल समझा दिया था उसके रूल्स। आज हम वर्ड प्रॉब्लम से linear equation बनाना सीखेंगे और उसको सॉल्व करना सीखेंगे। फिर आगे एज रिलेटेड क्वेश्चंस भी आएंगे और परसेंटेज रिलेटेड क्वेश्चंस भी आएंगे और आगे थोड़ा सा हम मरहला वाइज चलते जाएंगे, स्टेप वाइज, ठीक है जी। तो आज हम स्टार्ट करेंगे जो linear equation में वर्ड प्रॉब्लम्स। तो पहला चीज़ है how to make a linear equation from word statement. एक आपको स्टेटमेंट दियो, इबारत दियो, तो उसके ज़रिए आप कैसे uh, जो है वो linear equation बनाते हैं, उसके हम रूल्स अभी डिस्कस कर लेते हैं जी। तो सबसे पहले अगर आपके पास वर्ड स्टेटमेंट में इस तरह लिखा हो कि सम ऑफ टू नंबर्स, अब देखें टू नंबर्स, आपको कोई नहीं पता कि वो दो नंबर कौन से हैं, तो अब एक नंबर को हम x कह लेंगे, एक नंबर को हम नाम दे देंगे y, क्योंकि आपको नहीं पता, और उन दोनों को सम, तो आपका ये equation में बनेगा x प्लस वाई, ठीक है, ये यूं बन जाएगा। इसी तरह अगर आपको कहता है difference of two numbers, again two numbers है मगर कोई नंबर बता नहीं रहा, तो जब नंबर नहीं बता रहा तो हम ए बी सी वेरिएबल लगा देंगे उसके साथ। तो आप ए प्लस बी भी कर सकते हो, किसी तरह और वेरिएबल भी लिख सकते हो, कोई इसमें मजबूरी नहीं है कि एक्स और वाई ही लिखना है। तो डिफरेंस ऑफ टू नंबर, तो ये हो जाएगा एक्स माइनस वाई। इसी तरह अगर आपको पास स्टेटमेंट में आ जाए two more than a number, अब नंबर आपको नहीं पता, ठीक है, नंबर आपको नहीं पता, तो नंबर आपका हो गया एक्स। अब कह रहा है टू मोर, दो उससे ज्यादा, अब दो उससे ज्यादा का मतलब क्या है कि अगर दस नंबर है तो दो ज्यादा कितना होगा, बारह। तो आपने क्या किया, टू प्लस कर दिया, तो इट्स मीन कि two more than a number का मतलब है एक्स प्लस टू। इसी तरह कहते हैं if a number increase by two, अब नंबर अगेन हमें नहीं पता कौन सा नंबर है, नहीं पता, तो इसकी जगह हम एक्स लगा देंगे। इंक्रीज का मतलब होता है बढ़ाना, तो इसको बढ़ा दिया आपने, बाय टू का मतलब है टू से, तो इस तरह भी इसका भी एक्स बाय टू करेगा। तो ये दो तरीकों से एक्स बाय टू यानी एडिशन का वेरिएबल बन सकता है आपका equation में। इसी तरह यहाँ पे कहते हैं five less than a certain number, पांच कम है, किससे कम है, एक खास नंबर से, एक नामालूम नंबर से। तो अब नंबर को आप कह दोगे एक्स और पांच कम है तो एक्स माइनस फाइव। इसी तरह कहेगा number is five less, number is five less. अब फाइव नो लेस नंबर है, किससे लेस है, एक नंबर है वो कम है, किससे कम है, पांच से, तो इसमें फाइव माइनस एक्स होगा। तो यहां पे याद रखिएगा, यहां पे कह रहा है फाइव लेस है किसी नंबर से, और यहां पे कह रहा है नंबर कम है फाइव से, तो ये थोड़ा सा आपने डिफरेंस मालूम रखना है इसके अंदर, ध्यान में रखना है। तो ये कुछ मैंने समझा दिया, मजीद में हेडिंग्स लिख लूँ।
जी तो मजीद देख लेते हैं, a number is decrease by five, एक नंबर है वो डिक्रीज हो रहा है फाइव, तो अगेन तो एक नंबर है उससे डिक्रीज हो रहा है फाइव, यानी फाइव कम हो रहा है, एक्स माइनस फाइव हो जाएगा। अच्छा जी, नंबर सिक्स टाइम्स, एक नंबर है वो छः गुना है। फॉर एग्जाम्पल मिसाल के तौर पे आप ये कह लें चार है, तो चार का छः गुना क्या होगा, सिक्स मल्टीप्लाई बाय फोर। इसी तरह कह रहे हैं एक नंबर है सिक्स टाइम्स है, छः गुना है, तो ये हो जाएगा सिक्स एक्स, तो इसको इस तरह बना देंगे, यानी सिक्स मल्टीप्लाई बाय एक्स या इकट्ठा जोड़ के लिख दें सिक्स एक्स। इसी तरह कह रहे हैं ट्वाइस अ नंबर, दो गुना है, ट्वाइस अ नंबर, तो इसको हम जब लिखेंगे इक्वेशन में तो ये क्या लिखेंगे टू एक्स में। इसी तरह कह रहा है थ्राइस अ नंबर, तीन गुना है, तो अब थ्राइस अ नंबर का क्या हो जाएगा थ्री एक्स। इसी तरह फोर टाइम्स का four x, five x, seven x, इस तरह करके कंटिन्यू रहेगा। अच्छा जी, अब कंसेक्टिव नंबर्स का किस तरह बनाते हैं, यहाँ पे कह रहे हैं एक नंबर है, टू कंसेक्टिव नंबर्स है। अब नंबर आपको नहीं पता, अब मिसाल के तौर पे एक आप नंबर कह लेंगे दस है, तो कंसेक्टिव मतलब ये होता है कि दीगरे बाद यानी अगला नंबर क्या है, तो दस से अगला नंबर क्या है ग्यारह, तो दस में क्या ऐसा किया तो वो ग्यारह बन गया, एक प्लस किया। तो फॉर एग्जाम्पल आपके पास पहला नंबर हो गया एक्स, पहला नंबर आपने सिंपल एक्स रख लेना। अब कह रहा है कि नेक्स्ट कंसेक्टिव नंबर क्या होगा, तो वो लाजमी बात है क्या होगा कि एक्स में आपने एक प्लस कर देना है। इसी तरह अगर कहता है तीन कंसेक्टिव नंबर, थ्री कंसेक्टिव नंबर्स, तो फिर क्या होगा, पहला आपका हो जाएगा एक्स, दूसरा हो जाएगा एक्स प्लस वन, और तीसरा आपका क्या होगा एक्स प्लस टू, ठीक है ना। तो अब आपसे कंसेक्टिव नंबर अगर तीन कंसेक्टिव नंबर आ जाए और क्या है कि तीन कंसेक्टिव नंबर का फलां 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 यूं है, वो तो हम आगे देखेंगे ना किस तरह के सवाल होते हैं। तो उसमें आपने क्या करना है, पहले कंसेक्टिव को एक्स रखना है, दूसरे में एक जमा, तीसरे में दो जमा, चौथे में तीन जमा, इस तरह करके जमा करते करते जितने मर्जी आपसे कंसेक्टिव पूछे तो आप बता सकते हैं। अच्छा जी, अब कह रहे हैं टू कंसेक्टिव इवन नंबर्स, अब यहाँ पे कंसेक्टिव नंबर्स था, अब यहाँ पे इवन नंबर कह लिया, तो पहला तो आपका नंबर होगा एक्स, आपको नहीं पता। अगला कह रहा है कि कंसेक्टिव इवन नंबर, तो इवन नंबर अगला कौन सा होता है, मिसाल के तौर पे दस अगेन, तो हमारा एक्स नंबर एक हो गया दस, अब उससे अगला इवन नंबर क्या होगा बारह, ठीक है, इवन नंबर जुफ्त होते हैं ना अदाद, तो अगला क्या होगा बारह। क्या किया दस में आपने दो प्लस किया, तो इसी तरह आपने इसमें भी क्या कर देना है, एक्स प्लस टू कह देना है, यानी पहला आपका इवन नंबर एक्स हो जाएगा, आपको नहीं पता नंबर कौन सा है, तो उससे अगला इवन नंबर कौन सा होगा एक्स प्लस टू, उससे अगला कौन सा होगा एक्स प्लस फोर, उससे अगला कौन सा होगा एक्स प्लस सिक्स, यानी दो दो आपने प्लस करते जाना है। इसी तरह ऑड नंबर है, अब ऑड नंबर में ना अक्सर लोग कंफ्यूज होके एक्स प्लस वन ही लगा देते हैं, ऐसा नहीं है। आपका पहला नंबर तो हो गया एक्स, पहला नंबर तो आपको हो गया ना एक्स, उससे अगला नंबर कौन सा होगा, मिसाल के तौर पे आप कह लें सात, सात एक ऑड नंबर है, सात से अगला कौन सा नंबर होगा नाइन, सेवन में आपने ऐसा क्या किया नाइन हो गया, टू प्लस किया ना, जिस तरह इवन में आप टू प्लस कर रहे थे तो सेम इसी तरह ये आपने करना है एक्स प्लस टू, अब मैंने कितने उसने मांगे हैं, तीन कंसेक्यूटिव नंबर लिखे हैं ना, तो पहला हो गया एक्स, दूसरा हो गया एक्स प्लस टू, तीसरा क्या होगा एक्स प्लस फोर, इस चौथा क्या होगा एक्स प्लस सिक्स। इस तरह करके आपने, आ, जो है दो दो प्लस करते जाना है, तो आपके कंसेक्यूटिव नंबर्स की, आ, जो ये है अननोन वैल्यू या वो एक्सप्रेशन बनती जाएंगी। ठीक है जी, मज़ीद कुछ क्वेश्चंस लिख लेते हैं, ये इंशाल्लाह आपको समझ आ गई होगी, आई होप सो। तो मज़ीद क्वेश्चन की स्टेटमेंट्स लिख लेते हैं और फिर मैं आपको बताता हूँ कि उनके किस तरह से अल्जेब्रिक एक्सप्रेशंस बनाने हैं। जी तो प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर्स, आपसे अगर यूं पूछ लें कि प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर्स, अब टू नंबर्स हैं, आपको एक नंबर भी नहीं पता, तो एक को हम एक्स कह देंगे, एक को हम वाई कह देंगे। तो प्रोडक्ट का मतलब होता है, प्रोडक्ट का मतलब क्या होता है, ज़रब, ज़रब का मतलब क्या होता है, मल्टीप्लाई। ठीक है, तो अब आप इनको मल्टीप्लाई करोगे तो x मल्टीप्लाई बाय वाई, या इसको इकट्ठा करके एक्स वाई भी लिख सकते हो। तो प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर्स, तो एक को एक्स और दूसरे को वाई, एक्स वाई इकट्ठा लिख दिया। अगर उस कहता है ना सम ऑफ टू नंबर्स, तो हमने एक्स प्लस वाई किया था। इसी तरह प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर तो एक्स वाई, ठीक है, ज़रब हो गया। अब कह रहा है two more than a thrice number, तो सबसे पहले थ्राइस नंबर पता करें। एक नंबर है उसका तीन गुना है, तो नंबर आपको पता है हम एक्स ले रहे हैं, और थ्राइस का मतलब क्या है, तीन गुना। उसके अंदर मजीद कह रहा है टू मोर, यानी दो और है, तो थ्री एक्स एक नंबर है, उसमें टू और ऐड है तो प्लस टू, यानी more, two more than a thrice number का मतलब क्या है, थ्राइस नंबर का मतलब हो गया थ्री एक्स और टू मोर का मतलब हो गया प्लस टू। इसी तरह आपसे कहता है five less than a four times a number, तो सबसे पहले नंबर क्या है एक्स, फोर टाइम्स चार गुना, तो इसका फोर एक्स, फाइव लेस है तो अब फोर एक्स में से मजीद क्या माइनस करना है आपने, फाइव कर देना है। तो four times a number four x, five less है तो आपने क्या कहना है, माइनस फाइव है। इसी तरीके से half a number, half of number क्या मतलब है, आधा। तो एक आपके पास नंबर है एक्स, आधे का मतलब क्या होता है, डिवाइड बाय टू, आधे का मतलब डिवाइड बाय टू होता है ना, तो यहां पर ये एक्स बटा टू आ जाएगा। ठीक है जी। अब म-, मजीद जो आपको चीज़ बताने वाली है वो ये है कि कहीं अगर इज का लफ्ज़ आ रहा है तो इज का मतलब होता है इज इक्वल टू, बराबर, ठीक है, ये अक्सर इस्तेमाल होता है। Again one third of a number या वन फोर्थ ऑफ अ नंबर, तो एक नंबर का तीसरा हिस्सा या एक नंबर का चौथा हिस्सा, तो इस तरह करके ये बन जाएगा। मिसाल के तौर पे अगर वो कहता है कि, अ, एक्स ब-, एक नंबर है उसका तीसरा हिस्सा कितना होगा, तो एक्स बटा थ्री हो जाएगा। इसी तरह एक्स बाय फोर हो जाएगा अगर वो चौथा हिस्सा बोल रहा है, one third one fourth of a number, ठीक है। तो इस तरीके से आपने एक्स बटा तीन एक्स बटा चार बना लेना है। तो ये हो गई बेसिक बेसिक सी बातें। फिर हम अभी क्वेश्चंस की तरफ जाते हैं, मगर उससे पहले जो word problems को सॉल्व करने के लिए जो रूल्स हैं वो आपको मैं बता देता हूँ, और वो मैं कोशिश करूँगा लिखे रहने दूंगा, अ, मिटाऊंगा नहीं इधर से, ताकि आपको, अ, समझ आए कि हम किस तरीके से वन बाय वन स्टेप लेके चल रहे हैं। तो मेन क्वेश्चंस की तरफ जाते हैं रूल्स को टच करते हुए।
जी तो हमारे पास ये एक पहला क्वेश्चन आ गया है। अब हम क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। कह रहा जी the price of a toys has decrease by seven, find the original price if the new price is 18। ठीक है जी, तो सिंपल सा ये क्वेश्चन है। तो एक जनरल मैं आपको रूल्स बता रहा हूँ, पहले ये रूल्स थोड़े से आप देख लें, आ, सवाल के साथ साथ सॉल्व करते हैं। पहला रूल आपने ये कहना है कि फाइंड क्या चीज़ करनी है, आपने जो चीज़ मालूम करनी है उस चीज़ को आपने अभी नोट करना है। तो आपसे पूछा क्या हुआ जी, पूछा ये हुआ है फाइंड द ओरिजिनल प्राइस। आपसे क्या पूछी हुई है, ओरिजिनल प्राइस पूछी हुई है। तो ये चीज़ हमने फाइंड करनी है। तो सबसे पहले क्या है, आपने क्या करना है, फाइंड द आस्क्ड थिंग, या जो आपसे पहली चीज़ पूछी हुई है उसको आपने ढूंढ लेना है। तो हमने ये ढूंढ लिया। दूसरा काम क्या करना है आपने, दूसरा काम करना है जो चीज़ आपसे पूछी हुई है उसको हमने एक वेरिएबल का नाम दे देना है। फॉर एग्जांपल हम वेरिएबल कौन सा देंगे, एक्स। तो ओरिजिनल प्राइस हमें नहीं पता तो उसको हम रिप्रेजेंट कर देंगे किस में, रिप्रेजेंट इन वेरिएबल, वेरिएबल में उसको रिप्रेजेंट कर देंगे। तो ठीक है जी, हमारे पास ओरिजिनल प्राइस जो है वो हमारे पास नहीं है, तो ओरिजिनल प्राइस को हम क्या करेंगे, आ, मालूम नहीं है तो इसको हम किसके बराबर कर देंगे, एक्स के बराबर कर देंगे। सबसे पहले आपने देखना है कि ओरिजिनल प्राइस कौन सी है। अगर वो आपको नहीं पता, मतलब वो चीज़ नहीं पता, तो उसको आपने एक्स में आपने बदल देना है। तीसरा स्टेप में आपने क्या करना है, मेक एन equation. अब आपने क्या बनानी है, equation बनानी है। ठीक है जी, अब हम equation बनाएंगे, मसावात बनाएंगे। अब हमारी मसावात क्या है, कहते हैं जी price of a toy has decrease by 7। तो ओरिजिनल प्राइस जो है वो डिक्रीज हो गई 7 से। तो ओरिजिनल प्राइस आपकी एक्स है, वो डिक्रीज हो गई 7 से, तो आपकी न्यू प्राइस कितनी आ रही है, 18 आ रही है। तो ये इज इक्वल टू क्या हो गया, 18। यानी एक टॉय था उसकी प्राइस थी 7 कम हुई तो अब क्या बन गई, 18। तो अब एक्स में से 7 उधर चला जाएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। तो ये आपने पिछले लेक्चर में कर चुके हैं कि माइनस इधर माइनस होती है, इधर जाके प्लस हो जाती है। तो अब एक्स हमारा इजीली निकल आएगा, दैट इज 25। तो पहले कीमत कितनी थी, 25 थी, तो 25 में से, पच्चीस में से 7 कम हो गए तो कितनी कीमत बन गई थी, अब 18 बन गई। तो उसने ओरिजिनल प्राइस बताई थी, हमने बता दिया। तो लास्ट स्टेप आपका क्या होता है, सॉल्व equation, जो हमने कर ली है, बताया नहीं मैंने, सॉल्व equation, equation को आपने सॉल्व कर लेना है। और अगर आप चेक भी करना चाहें तो चेक भी कर सकते हैं। तो चेक करने के लिए आपको मैं तरीका बता देता हूँ। X minus seven is equal to eighteen, ये हमारी equation बनी थी ये वाली। एक्स हमने निकाल लिया 25, तो अब एक्स की जगह हम क्या लगा लेंगे, 25 minus seven is equal to eighteen. तो 25 में से 7 गया 18, 18 18 बराबर आया। इट्स मीन हमने क्वेश्चन क्या किया है, सही सॉल्व किया। तो हम चेक किस तरह करते हैं, जो एक्स की कीमत निकली होगी उसको आपने x की जगह लिख के equation को सॉल्व कर लेना, left hand right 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 hand side बराबर हो जाए तो इट्स मीन हमने क्वेश्चन सही किया। तो सॉल्व एंड चेक, तो इधर मैंने इसलिए चेक भी लिख दिया है। तो ये आपने काम करना है equation को सॉल्व करते हुए। आसान था, अभी आहिस्ता आहिस्ता मुश्किल आएंगे, नेक्स्ट वीडियोज़ के अंदर और भी मुश्किल आएंगे, तो परेशान नहीं होना, सारी चीज़ें हम स्टेप बाय स्टेप लेके चल रहे हैं, ठीक है जी। अब अगला क्वेश्चन लिख लेते हैं, फिर हम मिलते हैं जी। तो हमारे पास ये नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया। इन रूल्स को सामने रखते हुए हम इन क्वेश्चंस को फिर सॉल्व करेंगे इस क्वेश्चन को। तो sum of two pages number is in front of you. एक बुक है वो खुली हुई है आपके सामने, उस आपके सामने उसमें दो पेजेस हैं, ठीक है, एक पेज ये वाला है, एक ये पेज वाला है। कहता है उन दो पेजेस को प्लस करें। फॉर एग्जांपल इधर भी कोई चीज़ है, इधर भी पेज नंबर है, उन दोनों पेज नंबर्स को हम क्या करें, प्लस करें, तो जो जवाब आता है वो कितना है, 93, 93 जवाब आता है। अब यहाँ पे क्या है हमें नहीं पता, यहाँ पे क्या है हमें नहीं पता, तो क्या चीज़ हमें नहीं पता, फाइंड द pages number. तो पेज कितने हैं, दो पेज है, तो दो पेज हमें नहीं पता। तो पहले हमें ये चीज़ पता लग गई कि हमने पेज नंबर मालूम करने हैं, तो ये हमारी रिक्वायर्ड थिंग है। अब हम क्या करेंगे, फर्स्ट पेज को मैं नाम दे देता हूँ, फर्स्ट पेज मुझे नहीं पता तो उसको रिप्रेजेंट इन वेरिएबल, वेरिएबल में रिप्रेजेंट किया, मैंने कह दिया एक्स, ठीक है। अगर ये पेज एक्स हो तो ये पेज क्या होगा, ठीक है, बच्चों वाली बात, अगर ये 94 है पेज नंबर तो ये पेज नंबर कितना होगा, 95। अगर ये 110 है, मिसाल दे रहा हूँ, तो ये पेज कितना होगा, 111, यानी एक ज़्यादा होगा, कंसेक्टिव होगा। तो सेकंड पेज क्या होगा, सेकंड पेज उससे अगला पेज होगा तो x प्लस वन हो जाएगा। उसको y नहीं करना कि आप कहेंगे दो पेजेस हैं हमें तो पता ही नहीं है दूसरा पेज क्या, तो उसको y कर दें। Y करके आप कभी भी सॉल्व नहीं कर सकते, एक वेरिएबल होता है तब भी आप सॉल्व कर सकते हैं। तो इधर मुझे बात क्या पता लगी कि अगर फर्स्ट पेज x है तो अगली किताब का अगला सफ़ा क्या होगा, x प्लस वन। अब हमारे पास equation बनानी है, मेक एन equation. अब हम equation बनाएंगे जी। आ, क्या कह रहा है, सम, सम कहते हैं जमा को, ठीक है जी। तो सम x आपका पहला सफ़ा हो गया, जमा x प्लस वन आपका दूसरा सफ़ा हो गया, इज इक्वल टू कितने हैं, 93, तो 93 यानी sum of two pages is equal to 93। और पेजेस क्या है सामने खुले हुए हैं यानी कंसेक्टिव है। अब इसको सॉल्व कर लेंगे, x x के साथ सॉल्व हो गया, two x plus one is equal to 93, और x प्लस वन है ये उधर जाके क्या हो जाएगा माइनस, तो 93 से 1 माइनस हो गया, तो टू एक्स वैसे ही खड़ा रहा, x इधर ही रहा, 93 में से 1 गया 92, और, अ, 2 जाके उधर डिवाइड हो गया तो टू वन ज़ा टू, और ये 8 का किया तो, अ, 4, और ये कितना आता है, अ, फोर्टी सिक्स, फोर्टी सिक्स, ठीक है 46, तो 46 आपके पास x आ गया है। तो x हमारे पास आ गया। अब उसने सवाल में ये नहीं कहा कि सिर्फ x निकाल के जान छुड़ा लो, उसने कहा फाइंड द पेजेस नंबर्स, तो दोनों आपने पेज बताने हैं। तो पहला पेज आपका क्या था, तो फर्स्ट पेज आपका था वो क्या था, x, तो x आपने निकाल लिया कितना, 46, तो फर्स्ट पेज हो गया 46। सेकंड पेज आपका क्या था, सेकंड पेज आपका था एक्स प्लस वन, तो एक्स प्लस वन कितना आएगा, एक्स भी प्लस एक्स कितना है 46, तो 46 प्लस वन यानी अगला पेज क्या होगा 47। तो आंसर आपका आ गया 46 47। तो ये हमारे pages number आ गए हैं। इस तरह भी आ जाते हैं क्वेश्चन mcqs के अंदर और आपको पूछ समझ आनी चाहिए। तो कैसे करना है, बाय दिस रूल चेक भी कर सकते हैं आप, इसको करना चाहें तो चेक भी करना चाहिए, यानी इधर एक्स भी 46 डाल दें, इधर भी 46 डाल दें और one forty six forty six ninety two, one plus किया 93 तो इक्वल आ जाएगा। ठीक है, चेक भी करना चाहे आप कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जी। तो हमारे पास ये एक नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें जी Shahid Afridi हैं और Babar Azam है, इन्होंने 69 रन बनाए हैं, यानी टोटल नंबर दो बंदे हैं और दोनों ने कितने रन बनाए हैं, 69 रन बनाए हैं। ठीक है जी, और Pakistan के लिए। ठीक है, if score of Afridi is double then the, double then the, यहाँ पर एक बड़ी इंफॉर्मेशन आ रही है कि अगर अफरीदी का स्कोर डबल है Babar Azam की निस्बत तो बताएं कि how many runs Shahid Afridi needs to be complete his half century. तो Shahid Afridi को अपनी half century कंप्लीट करने के लिए यानी 50 रन बनाने के लिए क्या चाहिए होगा। तो हमें चीज़ चाहिए क्या, Shahid Afridi के run, how many run of Shahid Afridi. तो Shahid Afridi के रन हमें, आ, रिक्वायर्ड है। ठीक है, ये हमें, आ, जो है वो पता करने हैं। तो अब देख लेते हैं जी, आ, दो बंदे हैं जी, आ, एक है Shahid Afridi है, ठीक है, और दूसरा हमारे पास क्या है, Babar Azam है। अच्छा, अब दोनों के हम क्या करेंगे, इक्वेशंस बना लेंगे और फिर हम उनको ऐड कर देंगे, क्योंकि इन दोनों ने मिल के 69 रन्स बनाए हैं ना, मिल के बनाए हैं, तो हम इसको फिर ऐड कर देंगे। तो Shahid Afridi ने कितने स्कोर बनाए, Babar Azam ने कितने बनाए हैं। कहता है जी कि if score of Afridi is double then the score of Babar Azam, अगर Babar Azam का जो स्कोर है वो डबल है अफरीदी से, तो अगर Babar Azam का स्कोर जो है वो डबल है अफरीदी से, तो Babar Azam का हम कह लेंगे एक्स है। Babar Azam के बारे में कुछ नहीं पता, अफरीदी के बारे में पता लग गया कि Babar Azam से डबल है, तो इसको हम क्या कर लेंगे टू एक्स। तो two x plus x is equal to क्या हो जाएगा 69। ठीक है जी। अब Babar Azam देखिए, इसमें सिंपल सा आपने एक चीज ध्यान में रखना है, अफरीदी के बारे में कोई उसने थोड़ी बहुत मालूमात दी हुई है, अफरीदी के बारे में मालूमात दी है कि उसके Babar Azam से डबल है, तो Babar Azam को मैंने एक्स कर दिया कि Babar Azam के बिल्कुल नहीं पता, अफरीदी का पता है कि एक्स के दो गुना है, डबल है, तो टू एक्स हो गया। तो दोनों को जमा करेंगे 69 है, क्योंकि उसने कहा मिलकर इन्होंने 69 बनाया। तो अब हम इसमें निकाल लेते हैं, तो टू एक्स और एक्स कितना हो जाएगा आपके पास three x, three x is equal to sixty nine, x इधर ही खड़ा रहेगा, थ्री उधर जाके डिवाइड हो गया, कितना आ जाएगा, आ, ये आ जाएगा ट्वेंटी थ्री, आ, ट्वेंटी थ्री आ जाएगा। ठीक है, तो 23 हमारे पास एक्स आ गया। अब Babar Azam के हमारे पास आ चुके हैं कितने रन हैं, Babar Azam को हमने एक्स किया था तो x is equal to twenty three. Afridi का हमें अब निकालना है, अफरीदी के कितने बने, टू एक्स, यानी टू एक्स का मतलब है टू मल्टीप्लाई बाय थ्री, तो एक्स कितना निकाला है ट्वेंटी थ्री, तो टू मल्टीप्लाई बाय ट्वेंटी थ्री, तो ये आ गया फोर्टी सिक्स। तो ये फोर्टी सिक्स है रन किसके, अफरीदी के। अब सवाल पे गौर करें, सवाल क्या था, how many run Shahid Afridi needs to complete his half century. पचास रन बनाने के लिए कितनी जरूरत है, तो फोर्टी सिक्स हमने उसके रन निकाल लिए हैं, तो फिफ्टी बनाने के लिए कितने चाहिए होंगे, फिफ्टी माइनस फोर्टी सिक्स, तो कितने रन चाहिए, फोर रन, तो आपका फोर आंसर है। एक बात याद रखें हमेशा, जिस आपको जिस चीज़ का बिल्कुल नहीं पता, जिस तरह Babar Azam के बारे में हमें बिल्कुल नहीं पता तो उसको मैं एक्स कह दिया, और अफरीदी के बारे में पता है कि Babar Azam से दो गुना ज़्यादा है तो इसलिए उसको मैंने टू एक्स कह लिया। दोनों को प्लस किया, एक्स निकल आया, बाबर का लगाया तेईस आ गया, अफरीदी का लगाया तो टू है तो डबल है तो ट्वेंटी फोर्टी सिक्स आ गया, फोर्टी सिक्स में से फिफ्टी में से फोर्टी सिक्स निकाले तो फोर बनते हैं, यानी फोर रन उसको चाहिए फिफ्टी बनाने के लिए। तो ये था क्वेश्चन। नेक्स्ट हम देख लेते हैं जी। तो हमारे पास ये एक और क्वेश्चन आ गया है और इस क्वेश्चन में कहता है जब न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर। अब न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर क्या होता है, जो बटा के ऊपर वाली चीज़ होती है वो न्यूमिनेटर होता है और जो नीचे वाली चीज़ होती है वो डिनोमिनेटर होता है। तो इसके बाद इसमें तो आपको मज़ीद कोई समझने वाली चीज़ नहीं है। तो अब इसमें आप गौर से देखें कि किस चीज़ के बारे में बिल्कुल नहीं पता। तो कहते हैं जी numerator of a fraction is larger than a denominator by four. तो अब आपको यहां पे जो बिल्कुल नहीं पता वो डिनोमिनेटर का नहीं पता, क्योंकि न्यूमिनेटर के बारे में कह रहा है कि वो लार्जर है डिनोमिनेटर से चार, ठीक है। तो बट के, किसके बारे में बिल्कुल नहीं पता, हमें बिल्कुल नहीं पता तो डिनोमिनेटर के बारे में पता। तो डिनोमिनेटर को हम कह लेंगे आ, क्या कह लेंगे, एक्स, ठीक है, हमें जिसके बारे में बिल्कुल नहीं पता। अब न्यूमिनेटर के बारे में हमें पता है कि इंफॉर्मेशन क्या है जी, numerator of a fraction is larger than its denominator by four. तो जो न्यूमिनेटर है वो थोड़ा सा बड़ा है किससे, डिनोमिनेटर। डिनोमिनेटर कितना है एक्स, और एक्स से कितना बड़ा है, डिनोमिनेटर से चार गुना बड़ा, चार बड़ा है, चार गुना नहीं है, टाइम्स नहीं लिखा हुआ, तो एक्स प्लस फोर हो जाएगा, ठीक है जी। अब क्या कहता है जी, अब कहता है कि अगर हम इसकी फ्रैक्शन बनाएं, फ्रैक्शन बना के देख लेते हैं। तो ऊपर हमने डिनोमिनेटर लिखना है, सॉरी ऊपर हमने न्यूमिनेटर लिखना है और नीचे हमने डिनोमिनेटर लिखना है, ठीक है। तो एन बटा डी हो जाएगा। कहता है एन बटा डी अगर लिखें तो मैं लिख लेता हूँ, एन हमारे पास कितना है x by four, x plus four, और डिनोमिनेटर हमारे पास कितना है एक्स, ठीक है, ये हमारे पास दो बन गया। कहता है इफ we add one, one, one से मुराद है हिंसे वाला वन, वन टू दिस डिनोमिनेटर, अगर हम डिनोमिनेटर में एक प्लस कर दें, ये हमारी एक्चुअल फ्रैक्शन हो गई है। इसमें कहते हैं अगर एक प्लस कर दें तो आपकी equation क्या बन जाएगी, आपकी फ्रैक्शन बन जाएगी, आपकी फ्रैक्शन बन जाएगी, इट बिकम्स थ्री बाय टू, तो ये थ्री बाय टू बन जाएगी, सही है जी। फाइंड द फ्रैक्शन, अब हमने फ्रैक्शन निकाली, हमारी फ्रैक्शन क्या थी, x plus four by x, ये हमारी फ्रैक्शन थी। उसके नीचे हमने क्या प्लस कर दिया, एक प्लस कर दिया डिनोमिनेटर में, तो ये मसावात क्या बन जाएगी, is equal to three by two बन जाएगी। equation हमारी एक्चुअल ये है, ठीक है, जो हमारे ऊपर बन गई थी। अब इसको सॉल्व कर लेंगे, ये इधर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, ये इधर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा। हम ये पिछले वीडियो में डिटेल कर चुके हैं। तो अब इसको आगे सॉल्व करते हैं, टू एक्स प्लस एट और ये थ्री एक्स प्लस थ्री और ये कितना आ जाएगा जी, टू एक्स इधर हो जाएगा, थ्री एक्स इधर आ जाएगा, तो two x minus three x और एट उधर चला जाएगा तो माइनस एट प्लस थ्री, ठीक है, साइन चेंज हो जाएगा वगैरह वगैरह जो भी था। एक्स इधर आएगा और एट में से थ्री माइनस एक्स आएगा ना, बड़ी बड़ी का निशान, और इधर गया तो माइनस फाइव और ये कट गया माइनस माइनस से, तो x is equal to five. तो एक्स आपके पास कितना आ गया है, फाइव। तो एक्स हमारे पास निकल आया है फाइव, इधर लिख लेते हैं x is equal to five. अब ये हमारे पास एक्चुअल equation थी, तो हम इसमें वैल्यू पुट कर लेते हैं। तो x plus four divided by x, तो x हमारे पास क्या है, x हमारे पास x, अ, अ, फाइव है, तो x की जगह फाइव लगा दिया, five plus four divide by x, x कितना है आपके पास फाइव, तो ये आ जाएगा। तो कितनी equation बनी, फाइव प्लस फोर नाइन और x के नीचे वैसे ही फाइव। तो एक्चुअल equation हमारी ये थी, इसमें x की वैल्यू पुट की तो five plus four nine, nine by five आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरह आपने इसको सॉल्व करना है। अगेन बनाने का तरीका मैं बता रहा हूँ कि जिसके बारे में बिल्कुल इन्फॉर्मेशन हो उसको आपने x कह देना है, जिसके बारे में थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन दी हो उसमें आपने x के साथ जो भी प्लस माइनस करना है जो भी हो जाएगा। इसमें मजीद उसने बात की थी कि एक जमा कर दो, तो इसलिए एक जमा किया है, बटा तीन बटा दो क्या आ गया, सोल्यूशन आपको पता है। आ, यहाँ पे आप थोड़ा सा कंफ्यूज हो रहे हैं, माइनस माइनस किस तरह कट जाता है। अगर माइनस दोनों साइडों पे हो तो हम दोनों को काट सकते हैं, उसमें कोई इतनी फ़र्क नहीं, क्योंकि दोनों साइडों से बराबर काट रहे हैं, इधर से भी काट रहे हो इधर से भी काट रहे हो, तो कोई इशू नहीं। तो इस तरह फिर आपकी एक्स की वैल्यू आ गई, फिर वैल्यू पुट कर दी तो आंसर आ गया, ठीक है। तो आपके पास nine by five M C Qs में लिखा होगा, तो आपने नाइन बाई फाइव को टिक कर देना है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं और फिर इंशाल्लाह आ, अगला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं और फिर मिलते हैं। आ, ये रूल्स भी मैं मिटा देता हूँ, ठीक है, ये वाले अभी बहुत हो गया, ये बोर्ड इसने पकड़ा हुआ है तो यहाँ से, ठीक है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन लिख के आते हैं जी। तो हमारे पास ये नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया है जी, फाइंड द सम ऑफ चार यके दीगरे बाद नंबर्स यानी कंसेक्टिव नंबर्स, और उसका सम जो है वो 266 है। फाइंड द नंबर्स, तो चार नंबर है, हमें नहीं पता कौन सा नंबर है, ठीक है जी। तो वो चार इतना पता है कि वो एक के बाद दूसरा आ रहा है, यानी अगर अगर मिसाल के तौर पे अगर आठ नंबर है तो वो चार नंबर कौन से होंगे, आठ नौ दस ग्यारह, इस तरह करके तीन नंबर है, चार नंबर है, चारों को जमा कर रहे हैं, टू सिक्सटी सिक्स आ रहा है, नंबर आपको निकालना है। तो हमें पहला नंबर क्या कहलाएंगे, फर्स्ट नंबर को मैं क्या कह दूंगा, फर्स्ट नंबर को मैं एक्स कह दूंगा। अब चूंकि लिखा कंसेक्टिव नंबर, हमने पीछे अभी पढ़ा था जब हम, आ, मेकिंग एन equation के रूल्स पढ़ रहे थे, उसमें हमने कहा था कि अगर कंसेक्टिव आ जाए तो आपने एक प्लस करते जाना है सेकंड नंबर के लिए। तो सेकंड नंबर आपका क्या होगा, x plus one, third number आपका क्या होगा, एक्स प्लस टू, और फोर्थ नंबर आपका क्या होगा, एक्स प्लस थ्री। तो ये हमारे पास चार नंबर आ गए। फॉर एग्जाम्पल पहला रकम अगर एक्स है तो उससे अगली रकम क्या होगी, उसमें एक जमा कर दो, उससे अगली क्या होगी, पहले वाले में दो जमा कर दो, उससे अगली क्या होगी, तीन नंबर। अच्छा अब यहाँ पे पूछा हुआ है आपसे फाइंड द नंबर्स। अब समटाइम्स यहाँ पे लिखा होता है फाइंड द फर्स्ट नंबर, कभी आ जाता है फाइंड द सेकंड नंबर, यानी इधर तो लिखा है ना फाइंड द नंबर, तमाम नंबर्स बताओ। अक्सर सवाल में वो फर्स्ट सेकंड थर्ड या लास्ट नंबर के करके पूछ लेता है, तो उसमें आपने फिर जो आपका होगा अपने वही नंबर बताना होगा, उसमें पहला नहीं बता देना, ठीक है जी। अब ये हमारे पास आ गया है जी क्या, इक्वेशन बना ले। अब कह रहा है चार नंबर्स का सम, सम का मतलब क्या होता है, जमा। तो अब जमा आपने इसको कर देना है, x plus x plus one plus x plus two x plus three is equal to कितना है, टू सिक्सटी सिक्स, दो सौ चार। तो ये आपका पहला नंबर है, ये आपका दूसरा नंबर है, ये आपका तीसरा नंबर है और ये आपका चौथा है। कंसेक्टिव जो और चार नंबर है उनको आपने प्लस किया तो जवाब क्या आ गया, टू सिक्सटी सिक्स। एक्स जमा एक्स जमा एक्स जमा एक्स, एक्स वाली बिरादरी आपस में जमा होगी, फोर एक्स आ गया, और ये वाली जमा करें वन टू थ्री, थ्री और थ्री सिक्स, तो ये सिक्स आ गया, टू सिक्सटी सिक्स। अब क्या होगा, सिक्स को आप उधर ले जाओगे, डिवाइड हो गया, सिक्स उधर जाके सॉरी माइनस हो जाएगा, प्लस है माइनस हो गया, तो कितना आ गया एक्स, टू सिक्सटी आ जाएगा। टू सिक्सटी को आप किससे डिवाइड कर दो, फोर से डिवाइड कर दो, तो ये आता है आ, कितना आएगा, सिक्स, हाँ जी सिक्स, और कर लो यार ऐसे डिवाइड, टू सिक्सटी को किससे डिवाइड करना है, फोर से, ट्वेंटी फोर आया और ट्वेंटी आ गया, यानी सिक्सटी फाइव आ जाएगा ना, ठीक है, सिक्सटी फाइव, सिक्सटी फाइव आपके पास आंसर आ गया। तो x हमारे पास सिक्सटी फाइव आ चुका है, तो मैं ये मिटा देता हूँ, सिक्सटी फाइव एक्स आ गया। तो पहला नंबर आपके पास x कितना था, एक्स सिक्सटी फाइव, एक्स निकाला है एक्स सिक्सटी फाइव, तो उससे अगला नंबर कौन सा होगा, सिक्सटी सिक्स, उससे अगला नंबर कौन सा होगा, सिक्सटी सेवन, उससे अगला नंबर कौन सा होगा, सिक्सटी एट। जी तो इनको प्लस कर लें तो जवाब देख लेते हैं कि हमारा टू सिक्सटी एट आता, टू सिक्सटी सिक्स आता है कि नहीं आता, कंफर्म करने के लिए, चेक करने के लिए। तो फाइव और सिक्स होता है इलेवन, इलेवन और सेवन एटीन, एटीन और आठ छब्बीस, तो ये टू प्लस किया तो सिक्स आ गया, और चौ छः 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 चौबीस, चौबीस और दो छब्बीस, ठीक है पूरा है। तो ये हमारे पास आंसर आ गया है। अगेन याद रहे कि अगर आपसे वो फाइंड द नंबर्स पूछ रहा है तो फिर तो चारों बताने हैं, अगर फाइंड द फर्स्ट नंबर पर पूछ रहा है तो फर्स्ट बताना है, सेकंड पूछ रहा है तो सेकंड बताना है, थर्ड पूछ रहा है तो थर्ड बताना है, लास्ट पूछ रहा है तो आपने लास्ट सिक्सटी एट पे टिक करना है इस तरह के क्वेश्चन में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन लिख के फिर आपसे मिलते हैं। जी तो हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है और इसमें थोड़ी सी ज्योमेट्री डाल दी है। तो जब ज्योमेट्री का क्वेश्चन है तो थोड़ी बहुत ज्योमेट्री की बेसिक भी पता होनी चाहिए। तो यहाँ पर आपके पास एक रेक्टेंगल है और उसकी लंबाई और चौड़ाई के बारे में आ, कुछ बताया हुआ है, ठीक है, लंबाई और उसके साथ उसकी पेरीमीटर दिया हुआ है। अब ये कुछ चीज़ें समझ लें कि रेक्टेंगल क्या होता है जी, रेक्टेंगल ये होता है, ठीक है। आ, मैं इसको थोड़ा सा इधर बना लेता हूँ ताकि ये स्पेस हमारी बच जाए। तो ये होता है जी रेक्टेंगल। रेक्टेंगल की जो लंबी साइड होती है या जो एक लंबाई होती है और एक चौड़ाई होती है, ठीक है, जिस तरह भी आप इसको देख लें। और इसमें ये जो दरमियान वाली चीज़ होती है इसको एरिया बोलते हैं, जो इसका होता है, जिसको उर्दू में रकबा बोलते हैं, ठीक है। और जो पेरीमीटर होता है वो क्या होता है, अहाता होता है। अहाता क्या होता है कि यहाँ से लेकर ये चार दीवारी जो है, इस चार दीवारी का क्या, क्या लेंथ है, तो इसको क्या बोलते हैं, पेरीमीटर। अब ये फार्मूले आपको पता होना चाहिए। एरिया का फार्मूला है लेंथ मल्टीप्लाई बाय ब्रेड्थ, और पेरीमीटर यानी अहाता जो है, बाउंड्री जो है, उसकी लंबाई क्या होती है, वो होती है टू लेंथ प्लस ब्रेड्थ, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। एरिया का ये फार्मूला है, पेरीमीटर का ये फार्मूला है। अब चलते हैं क्वेश्चंस की तरफ। तो क्वेश्चन के अंदर कह रहा है कि the length of a rectangle is two centimetre more than a twice of its breadth. तो लेंथ के बारे में तो कुछ इंफॉर्मेशन दे रहा है, ब्रेड्थ के बारे में इंफॉर्मेशन हमारे पास कुछ नहीं है। तो मैं ब्रेड्थ को आपको कह दूंगा कि ब्रेड्थ हमारे पास क्या चीज़ है, जो चौड़ाई जो है वो क्या है, आ, वो हमारे पास एक्स है, ठीक है जी। लेंथ के बारे में क्या इंफॉर्मेशन है, length of a rectangle is two centimetre ज़्यादा है किससे, ब्रेड्थ की ट्वाइस से। तो यहाँ पे लफ्ज है ब्रेड्थ की ट्वाइस, तो ब्रेड्थ हमने क्या कर लिया एक्स, उसकी ट्वाइस कह रहा है, तो ये कितनी होगी टू एक्स। तो लेंथ आपके पास क्या आ जाएगी, आपके पास लेंथ आ जाएगी टू एक्स। मगर टू एक्स पर ट्वाइस तक उसने बात नहीं की, ट्वाइस के साथ एक और बात भी उसने की है, कहता है जी मोर देन टू सेंटीमीटर मोर है, दो सेंटीमीटर ज़्यादा भी है, तो आप इसमें क्या डाल दोगे प्लस टू। तो ये देखें आपके पास बन गई equation. ब्रेड्थ, आपको ब्रेड्थ के बारे में बिल्कुल नहीं पता, उसकी जगह मैंने कह दिया एक्स। लेंथ के बारे में उसको बातें पता है, लेंथ के बारे में कह रहा है कि जो लेंथ जो है ना ब्रेड्थ से ट्वाइस भी है और दो ज़्यादा भी है, तो टू एक्स प्लस टू हो गया। अब इसको सॉल्व कर लेंगे। तो पेरीमीटर का फार्म, पेरीमीटर का फार्मूला क्या होता है, मैंने अभी आपको बता दिया है, टू लंबाई ज़रब, अ, जमा टू मल्टीप्लाई बाय लंबाई जमा चौड़ाई, यानी L multiply by, uh, length multiply by breadth into two. तो पेरीमीटर आपको दिया हुआ है, पेरीमीटर आपको दिया हुआ है, कितना पेरीमीटर है अट्ठाईस, तो ये तो आपको दिया हुआ है, पेरीमीटर की जगह आप अट्ठाईस लिख दोगे। अच्छा टू की जगह टू आ जाएगा, लेंथ की जगह लेंथ आ जाएगी, लेंथ कितनी है टू एक्स प्लस टू, और ब्रेड्थ कितनी है आपके पास एक्स है, तो ये आपने वैल्यू लगा दी, ये लेंथ की वैल्यू हो गई और ये ब्रेड्थ की वैल्यू हो गई। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं equation को। ट्वेंटी एक इधर रहेगा, टू को इधर रहने, टू एक्स और एक्स प्लस हो गया थ्री एक्स प्लस टू। अब ये टू मल्टीप्लाई हो रहा है दोनों के साथ, तो मल्टीप्लाई कर लेंगे, ये आ जाएगा सिक्स एक्स और ये आ जाएगा प्लस टू टू ज़ा फोर, ठीक है जी। अब इसको ट्वेंटी एट ही रहने दें और ये, अ, प्लस फोर है, ये इधर आके क्या हो जाएगा माइनस फोर, और ये सिक्स एक्स वैसे ही खड़ा रहेगा। अब क्या करेंगे, आ, अब इसको मज़ीद इधर सॉल्व कर लेते हैं। आ, अब क्या करेंगे, ट्वेंटी फोर में से एट में से फोर गए, तो twenty four is equal to six x, तो is equal to x twenty four by six, और ये आपका आ जाएगा एक्स कट गया, कितना आया एक्स कितना आ गया, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, फोर पे आता है ना, तो फोर, तो एक्स आपके पास फोर आ गया। तो एक्स हमारी क्या थी ब्रेड्थ, तो इज इक्वल टू फोर। लेंथ क्या थी हमारे पास, हमारे पास लेंथ थी टू एक्स प्लस टू, is equal to two x plus two, तो फोर एक्स की जगह क्या लगा देंगे, फोर प्लस टू, सॉल्व कर लेंगे इसको इधर, तो टू फोर ज़ा एट प्लस टू और कितना बन गया टेन। तो ब्रेड्थ आपके पास, लेंथ आपके पास टेन सेंटीमीटर आ गई और ये आपके पास फोर सेंटीमीटर आ जाएगी। वैल्यूज़ पुट कर दी जो आपने एक्स की निकाली है, उसने वही लेंथ। अगर आपसे ब्रेथ पूछी होगी तो आपने ब्रेथ में mcqs पे टिक करना है, अगर लेंथ पूछी होगी तो आपने लेंथ पे टिक कर देना है। लास्ट क्वेश्चन इसके बाद है और नेक्स्ट जो हमारे होगी क्लास उसके अंदर और मुश्किल क्वेश्चंस आएंगे और उससे अगली क्लास के अंदर तो एज के क्वेश्चन है और जो सर खपा देते हैं। तो सो दैट्स इट, ये था आज का लेक्चर।
बनती है।
आई होप सो कि आपको काफ़ी समझ आ गई होगी Linear equation की। और भी बहुत सारे क्वेश्चन हम इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियोस में करेंगे। और ये आपका होमवर्क आज का, ये क्वेश्चंस हैं, इनको सॉल्व करें, आंसर आपको दे दिए हैं, वेरीफाई किए हैं, हद मुमकिन कोशिश की है, गलती की गुंजाइश हो सकती है, आप फिर भी इसको एक दफ़ा अच्छे से करिएगा सॉल्व। और व्हाट्सएप ग्रुप अगर ज्वाइन करना चाहते हैं, ये डिटेल है आपकी। और लास्ट चीज़ जो है वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और तमाम लेक्चर्स आपको मिलेंगे यहाँ, और नेक्स्ट लेक्चर आपको मिल जाएगा यहाँ इंशाल्लाह। तो नेक्स्ट लेक्चर बहुत इंपॉर्टेंट है Linear equation का, ज़रूर देखिएगा। अल्लाह हाफिज़।